ओम सिरी गनेशाय नमा दोस्तो एश्टो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 21 मार्च सौंबार के राशी फल के बारे में कीह दिन उम राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर मना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चलि दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा कुम्ब राशी वालों के लिए सौंबार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजटिव रहने वाला हैं दोस्तो आपकी संतुलित दिन्चरिया की वज़े से अधिकतर काम आज समय पर पूरे होते जाएंगे साथी साथ दोस्तो किसी धार्मिक प्रवर्ती के विक्ति से आज आपकी मुलाकात आपकी विचारधारा में शकार अत्मक परिवर्तन लाएगी तथा जीवन से जुड़े प्रते कार को करने का बहतरी नजरिया आज आपको प्राप्त होगा आर्थिक इस्तिती भी आज आपकी काफी अच्छी रहेगी रिष्टेदारों के साथ मनोरंजन संबंदित प्रोग्राम बनेंगे और संबंदों में नजदी की आएंगी पिछले कुछ समय से जिन कारों के प्रती आप मेहनत कर रहे थे आज उसके सुब परिणाम उमीद से ज़्यादा आपको प्राप्त होंगे धार्मे कारों के प्रती आज आपका रुजहान बढ़ेगा पिछले कुछ समय से जिन कामों में रुकावट आ रही थी वे आज बहुती सहज और आसान तरीके से हल हो जाएंगे वस्त्र आबूशन जैसी खरीदारी में भी आज समय व्यतित होगा समय आपके पक्ष में हैं इसका सम्मान करें किसी सुब समाचार के मिलने से घर परिवार में आज खुसी का माहौल रहेगा आपकी मेहनत वे परिश्रम से कोई महत्पपूर्ण कर रहे आज संपन होगा आपकी योगता और छमता पर परिवार के सदस से गर्व महसूस करेंगे किसी विश्वेशनिये व्यक्ति की शला और शयोग आपकी खोई हुई परिश्ठा को दुबारा हासिल करवाएगा जिससे आपके आत्म विश्वास में वरद्दी होगी घर में कोई धार्मिक आयोजन भी आज संपन होगा दोस्तो आज का दिन आपके लिए बहुती अच्छा दिन सिद्ध होगा दोस्तो आज आपको नहीं नहीं सफलता हैं मिलने के अनीको योग हैं दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता हैं दोस्तों के साथ आज फिजूल घूमने फिरने में अपना समय व्यर्थ ना करें अपनी शाररिक उर्जा को बना कर रखें आलसवे मनोरंजन में समय व्यतित करने की वज़े से बनते कामों में रुकावट आ सकती है अपने महत्वपूर्ण दस्तावेज समाल कर रखें कोई इ नजर रखें बच्चों की समस्याओं को सांती पूर्वक सुल्जाएं उन्हें डाटने वे गुस्सा करने से उनके अंदर हींता की भावना उपज सकती है कालपनिक बातों पर अधिक ध्यान ना देकर यथार्थ पर विश्वास करें परन्तु ध्यान रहे कि कि किसी भी कार करने से पहले उसके अच्छे बुरे पहलों पर आप विचार अती आवश्यक करें क्योंकि कुछ गलत होने की भी संभावना लग रही है साथी साथ आज अधिकतर समय घर से बाहर व्यतीत करना पड़ सकता है परन्तु सफलता प्राप्त करने के लिए मर्यादाओं का ध्यान रखना आपके लिए आवश्यक है कोई भी अनुचित कार रहे और आपका क्रोध पूर्ण वैवार आपकी योजनाओं को डगमगा सकता है साथान रहें दोस्तों दूसरों के सुजावों पर गंभीरता से विचार करें तता फिजूर खर्ची से बचें अचानक ही किसी प्र लाइफ के शिरेने वाली हैं दोस्तों विवाहित जीवन आज शुक में रहेगा प्रेम संबंदों में आज काफी मजबूती आएगी प्रेम संबंदों के लिए आज का दिन बहुती आपके अनुकूल हैं परिवारिक गति विदियो में आपका शयोग और समर्पन वातावर कारे में अपने जीवन साती की आपसला हवस्च चलें आज का दिन आपके प्रेम संबंदों को मजबूत बनाने के लिए एक बहुती अच्छा दिन शाबित होने वाला हैं दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका वैवशाय केरियर कैसा रहने वाला हैं दोस्तों आज ग्रह इस्तितियां आपके पक्ष में हैं कुछ अच्छे कारे आपके सफल होंगे तथा तरक्की के उचित अवसर आपको प्राप्त होंगे नोकरी पेशा व्यक्ति अपने कारे को बहुत अधिक ध्यान पूर्वक करें कोई गल्ती होने की भी आज संभाव ना हैं दोस्तों देनि टारगेट पूरा करने से तरक्की मिल सकती हैं आज कुछ नए अनुबंद मिलने की संभाव ना हैं कोई भी डील फाइनल करते समय समझदारी और सूजबूज से काम लें लाब के मार्ग प्रस्तत होने के आज योग बन रहे हैं अथे समय का आप भरपूर सद्यूपयोग कर दोस्तों वैवसाई गतिविदियां आज सुचारू रूप से चलती रहेंगी परन्तु नोकरी पेशा वाले व्यक्तियों को अपने कारों के पिरती थोड़ा साफधान रहने की वियावा सकता है अन्यता अधिकारी वर्ग की नाराजगी का भी आपको शिकार होना पड़ सक परन्तु किसी भी प्रकार के अनुचित कारों को करने से आपको बचना होगा दोस्तों प्रोपर्टी से सम्मदित कारों में पेपर वर्ग पर आप अधिक ध्यान दे जरासी साभधानी आपको किसी बहुत बड़ी मुसिवत से बचा सकती है नोकरी पेशा व्यक्तियों से ब प्रमोसन मिलने के भी आज योग बन रहे हैं। दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है। दोस्तों आज गिरने से या वाहन आदी से चोट लगने की संभावना बन सकती है। इसलिए आज आज आप अत्यादिक साफधानी बरते हैं। वैसे आज आज आपका स्वास्त बहुती अच्छा रहेगा। साथ साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें, वयाम करें, स्वस्त रहें। दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश हुपाय क्या हैं। दोस्तो आज आप इशनान आदिशे निर्वत्र होने के बाद अपनी श्रद्ध के नुशार, अपने शामर्थ के नुशार, चावल, दूद, या फिर चांदी का दान करें। जोस्तो ऐसा करने से भगवान शिव प्रसन होने के साथ साथ आपका चंद्रमा भी मजबूत होता है। इससे जीवन में तरक्य की राहें लगातार खुलती चली जाती हैं। वीडियो को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।